गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जिन्होंने भी इस वीडियो के पार्ट वन को ना देखा हो वो प्लीज जाकर पहले इस वीडियो के पार्ट वन को जरूर देख लें, जिसका लिंक मैंने comment बॉक्स में दे दिया है फ्रेंड्स। तो जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि एल्डर यू वहाँ काफी तेजी से हवा में उड़ते हुए आ वहाँ की दीवारों से टकरा नीचे गिर जाती हैं। अब आगे जहाँ यह देख तुरंत ही एल्डर पे ही उनके पास जा उन्हें वहाँ संभालने लगती है, पर तभी इतने में ही वहाँ एल्डर हुआन आ जाते हैं और उन्होंने ही एल्डर यू की ऐसी हालत की होती है। तभी इधर एल्डर यू एल्डर पे की हाथों में कुछ करते हुए उनसे कहते हैं कि फ्लावर ट्रेजर को लेकर तुम जल्दी से यहाँ से भाग जाओ। अब इतना कहते ही वो वहीं के वहीं मारे जाते हैं। तभी अब एल्डर हुआन वहाँ एल्डर पेई को देख सीधा उस पर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देते हैं, जहाँ एल्डर पेई एल्डर हुआन से ज्यादा पावरफुल नहीं थी, पर फिर भी वो अपनी स्किल्स की मदद से उनके अटैक से बचने की कोशिश कर रही होती है। पर तभी एल्डर पेई को वहाँ अचानक से कुछ हो जाता है। अब यह देखते ही एल्डर हुआन सीधा उन पर अटैक करने को चले जाती हैं, पर तभी एल्डर पेई के सामने वहाँ जैंग आ एल्डर हुआन के उस अटैक को रोक वहाँ एल्डर पेई को उस अटैक से बचा लेता है, पर फिर वो उस अटैक के प्रेशर से वहाँ से दूर हट जाता है। तभी अब वो वहाँ एल्डर पेई से कहता है कि एल्डर पेई आपको क्या हुआ? अब ये सुनकर एल्डर पेई कहती है कि मुझे नहीं पता, पर शायद पिछली बार लड़ाई में मैंने अपनी कुछ ज्यादा ही एनर्जी को खर्च कर दिया होगा। तभी इधर एल्डर हुआन वहाँ एल्डर यू को मरा हुआ देख हंसते हुए वहाँ कहते हैं कि बुढ़े आदमी वो तुम ही थे जिसने मुझ पर पहले हमला किया था, इसलिए तुम्हारी मौत का जिम्मेदार तुम खुद हो। जिसके बाद वो वहाँ एल्डर पेई से कहते हैं कि मैंने सुना एल्डर यू ने तुमसे मरने से पहले क्या कहा था, इसलिए तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम उस फ्लावर ट्रेजर को मेरे हवाले कर दो, इसके बदले मैं तुम्हारी जान बख्श दूंगा। अब यह सुनकर एल्डर पेई वहाँ कहती है क्या आप अपना ट्रेजर के साथ किया गया हमसे वादा भूल गए हैं? अब यह सुनकर एल्डर हुआन वहाँ गुस्साते हुए कहते हैं मुझे तुम्हारी कोई भी बकवास नहीं सुननी। जिसके बाद वो वहाँ अपनी काफी खतरनाक स्नेक डीमन बीस्ट को बाहर निकाल सीधा उन लोगों पर वहाँ अटैक कर देती हैं। पर यह देखते ही जैंग और एल्डर पेई वहाँ से भाग कहीं छुप जाती हैं। तभी यह देख वहाँ एल्डर हुआन अपने ट्रू एसेंस फ्लाइंग ईगल को वहाँ बाहर निकाल जैंग और एल्डर पेई को ढूंढने के लिए वहाँ भेज देते हैं। जिसके बाद वो वहाँ कहते हैं तुम लोग चाहे चूहों की तरह ही यहाँ किसी बिल में क्यों ना छुपे हो, पर मैं तुम्हें ढूंढ कर ही रहूंगा। तभी अब वो स्नेक डीमन बीस्ट भी वहाँ उन लोगों को चारों तरफ ढूंढना स्टार्ट कर देता है। पर तभी इधर जैंग वहाँ एल्डर पेई को छोड़ एल्डर हुआन से लड़ने के लिए अकेले ही जा रहा होता है। जहाँ यह देखकर एल्डर पेई जैंग को वहाँ रोकते हुए उससे कहती है कि तुम एल्डर हुआन से नहीं लड़ पाओगे, वो सच में काफी ज्यादा पावरफुल है, इसलिए तुम इस फ्लावर ट्रेजर को ले लो और यहाँ से अपनी जान बचा के भाग जाओ। तभी अब Zheng उस ट्रेजर को अपने हाथों में ले एल्डर पेई से कहता है कि आप मेरी चिंता मत करो, मेरे पास एल्डर हुआन से लड़ने का अपना तरीका है, इसलिए इस ट्रेजर को आप लो और जाओ यहाँ से। तभी अब इधर वो ईगल और स्नेक डीमन बीस्ट उन लोगों को इधर उधर ढूंढ रहे होते हैं, पर तभी अब हम वहाँ एल्डर हुआन की हालत खराब होते हुए देखते हैं क्योंकि एल्डर यू ने उनके ऊपर कोल्ड अटैक किया था। पर तभी अब वहाँ इतने में ही Zheng बाहर आ एल्डर हुआन को आवाज लगाते हुए उनसे कहता है कि मैं यहाँ हूँ। अब यह सुनते ही एल्डर हुआन वहाँ अपने ट्रू एसेंस फ्लाइंग ईगल को दो और ट्रू एसेंस ईगल में बदल देती हैं, जिसके बाद वो उन फ्लाइंग ईगल से ही Zheng पर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देते हैं। पर तभी Zheng वहाँ उनसे बचते हुए कहता है कि मेरी पावर अभी इतनी ज्यादा नहीं है कि मैं इनसे लड़ पाऊँ, इसलिए पहले मुझे अपनी पावर्स को थोड़ा बढ़ाना ही होगा। अब इतना कहते ही Zheng अपने पास से एक पिल को निकाल खा लेता है, जिसके बाद वो वहाँ अपनी ट्रू एसेंस एबिलिटी को कंट्रोल करते हुए एल्डर हुआन के तीनों फ्लाइंग ईगल को अपने कंट्रोल में कर लेता है। तभी इधर एल्डर हुआन Zheng को ऐसा करता देख कहते हैं, क्या तुम इन सारी चीजों को करते हुए यहाँ गॉड बनने का दिखावा कर रहे हो? तभी अब Zheng अपनी फ्लाइंग ईगल को सीधा एल्डर हुआन के ऊपर अटैक करने को भेज देता है और यह देखते ही स्नेक डीमन बीस्ट अपने मुंह से फायर बॉल से अटैक कर उन तीनों में से दो फ्लाइंग ईगल को वहीं के वहीं डिस्ट्रॉय कर देता है। तभी इधर Zheng इस सिचुएशन का फायदा उठाते हुए एल्डर हुआन पर अचानक से अपनी नाइफ से अटैक कर देता है, पर एल्डर हुआन वहाँ साइड होकर Zheng के नाइफ से बच जाते हैं, जिसके बाद Zheng जैसे ही उन पर अटैक करने को वहाँ आता है वैसे ही एल्डर हुआन इस बार सीधा Zheng को ही पकड़ लेती हैं। पर हमारा हीरो Zheng पलक झपकते ही एल्डर हुआन के पकड़ से गायब हो उन पर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है, जहां Zheng इसी अटैक के दौरान एल्डर हुआन को थोड़ा घायल भी कर देता है। अब यह देखकर एल्डर हुआन वहाँ काफी ज्यादा गुस्साते हुए कहते हैं, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे चोट पहुंचाने की। जिसके बाद वो वहाँ अपनी खतरनाक स्नेक डीमन बीस्ट से काफी खतरनाक फायर अटैक सीधा Zheng के ऊपर करवाना स्टार्ट कर देती हैं। पर Zheng वहाँ से भागते हुए सीधा अपने उस फ्लाइंग ईगल के ऊपर ही चढ़ जाता है। अब यह देख वो स्नेक डीमन बीस्ट भी Zheng का वहाँ पीछा करते हुए वहाँ गोल गोल घूमने लगता है, जहाँ अब Zheng उस स्नेक डीमन बीस्ट से बचते हुए सीधा एल्डर हुआन की ही ओर आगे बढ़ने लगता है। तभी अब हम वहाँ देखते हैं कि Zheng अपनी टेलीपोर्टेशन टेक्निक का यूज कर वहाँ से गायब हो किसी दूसरी जगह पर आ जाता है, जिस कारण से वो स्नेक डीमन बीस्ट सीधा एल्डर हुआन से ही जा टकरा जाता है, जिस कारण दोनों के दोनों वहीं के वहीं डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। जिसके बाद वहाँ Zheng कहता है कि अब मुझे जल्दी से जल्दी जाकर एल्डर पेई को ढूंढना होगा। तभी अब दूसरी तरफ हम एक जगह पर एल्डर पेई को देखते हैं, जहाँ किसी के आने की आहट से एल्डर पेई को ऐसा लगता है कि Zheng वापस आ गया, पर तभी वो वहाँ जैसे ही पीछे मुड़कर देखती हैं तो वो उन्हीं का एक डिसाइपल होता है। तभी अब वो सीनियर डिसाइपल वहाँ एल्डर पेई से माफी मांगते हुए कहता है कि एल्डर पेई मुझे माफ कर दीजिए, क्योंकि मैं अपने जूनियर डिसाइपल्स को नहीं बचा पाया। अब यह सुनकर एल्डर पेई उससे कहती है कि कोई बात नहीं, तुमने अपनी पूरी कोशिश की है। पर तभी एल्डर पेई उस सीनियर डिसाइपल की बॉडी पर उस चोट को देख लेती है, जिसके बाद वो सीनियर डिसाइपल एल्डर पेई से कहता है कि एल्डर पेई अब हमें जल्दी से यहाँ से वापस चलना चाहिए। अब ये सुनकर एल्डर पेई कहती है कि नहीं, अभी तक मैं Luo Zheng को नहीं ढूंढ पाई हूँ, इसलिए मुझे जल्दी से जल्दी पहले जाकर Luo Zheng को ढूंढना होगा। अब Luo Zheng का नाम सुन उस सीनियर डिसाइपल को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और वो वहाँ कहता है कि मैंने यहाँ आने से पहले देखा था Zheng फाइट करते करते उसी में मारा गया। अब यह सुनकर एल्डर पेई उससे पूछती है कि आखिर Luo Zheng को किसने मारा। अब यह सुनकर वो सीनियर डिसाइपल वहाँ कहता है कि Luo Zheng को एल्डर हुआन और एल्डर यू ने मिलकर मार डाला। अब यह सुनते ही एल्डर पेई उस पर काफी ज्यादा गुस्साते हुए अपनी स्वॉर्ड टान देती है और कहती है कि मुझे पता है तुम मुझसे झूठ बोल रहे हो और तुम्हारी बॉडी पर भी जो चोट है वो तुम्हारी जूनियर डिसाइपल्स की स्वॉर्ड से लगी हुई चोट है, और जहाँ तक एल्डर हुआन और एल्डर यू की बात है तो मैं तुम्हें बता दूं कि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, बल्कि उल्टा एल्डर हुआन ने ही एल्डर यू की जान ले ली है। पर तुम मुझे इस तरह से झूठ बोल धोखा क्यों देना चाहते हो? अब यह सुनकर वो सीनियर डिसाइपल वहाँ चिल्लाते हुए कहता है कि एल्डर पेई आप हमारे सेक्ट के लीडर बनने के लायक ही नहीं है। अब यह सुनकर वहाँ एल्डर पेई कहती हैं कि भला तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो, जिस पर वो सीनियर डिसाइपल कहता है कि Luo Zheng के बारे में यहाँ किसी को भी कुछ नहीं पता है कि वो कहाँ से आया है और कौन है, पर फिर भी आपको सिर्फ और सिर्फ Luo Zheng की ही परवाह है और यहाँ आपके डिसाइपल्स ना जाने कितनी मुसीबतों का सामना कर रहे हैं, पर आपको हमारी कोई भी परवाह नहीं है। अब यह सब सुनकर एल्डर पे की वहाँ सिर में दर्द होने लगता है और वो वहाँ इमेजिनेशन करने लगती है कि ये सब सिर्फ और सिर्फ उनकी ही वजह से हुआ है। तभी इधर वो सीनियर डिसाइपल वहाँ एल्डर पे की स्वॉर्ड को अपने हाथों में पकड़ कहता है, वैसे भी इस फॉर्मेशन के अंदर से कोई एक ही पर्सन जिंदा बचकर यहाँ से बाहर जा पाएगा, इसलिए मैं यहाँ किसी और के हाथों से मरने से अच्छा आपके ही हाथों से मर जाऊं। अब यह सब सुनकर एल्डर पे उस सीनियर डिसाइपल को वहाँ शांत होने को कहती है, पर तभी अब वो वहाँ एल्डर पे के हाथों से ही उनकी स्वॉर्ड छीन दूर फेंक देता है और सीधा अपनी स्वॉर्ड से एल्डर पे पर अटैक करने को कर देता है। तभी इतने में ही वहाँ जैंग भी दौड़ते हुए एल्डर पे के पास पहुँच जाता है और वहाँ देखता है कि एल्डर पे ने वहाँ उस सीनियर डिसाइपल को जान से मार डाला है। तभी अब एल्डर पे को वहाँ एक आवाज सुनाई देने लगती है जो उनसे वहाँ कहती है कि तुम अपने पेई फैमिली के लिए बाकी सभी लोगों को यहाँ जान से मार डालो। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.